बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar Jha में। इस वीडियो में हम क्लास टेंथ मैथ्स का जो solution of pre board exam taken by DOE यानी दिल्ली सरकार ने जो प्री बोर्ड लिया था सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस का, उसका स्टैंडर्ड मैथ जिसका कोड जीरो फोर वन है, EVENING शिफ्ट का क्वेश्चन लेकर के उपस्थित हूँ। इस वीडियो में आप PART C जिसमें क्वेश्चन नंबर 26 टू 31 होता है वो लेकर के उपस्थित हूँ। ये पेपर दिनांक 18/12/2023 हुआ था और ये जो क्वेश्चन है PART C है वह थ्री मार्क्स के हैं। आइए समझने का प्रयास करें। पहला सवाल है so that this is an irrational number. ये अपरिमेय संख्या ये सिद्ध करना है जब रूट टू एक अपरिमेय संख्या दिया है। तो हम सबसे पहले हम मान लेते हैं जो ये अपरिमेय संख्या है three minus two root two एक अपरिमेय संख्या है, सॉरी परिमेय संख्या है। अब ये परिमेय है तो परिमेय कैसा होता है, माना कि three minus two root two बराबर में पी बाई क्यू या ए बाई बी, जहाँ ए तथा बी, बी जो है जीरो के बराबर नहीं है, परस्पर सहअभाज्य पूर्णांक है। अब ये हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन की तरफ, एक बार और लिख लेते हैं। Three minus two root two बराबर में ए बाई बी। अब देखिए ये जहाँ पे रूट लगा हुआ है वह तो इसमें दो पद है, दो टर्म है, इसमें रूट लगा हुआ तो उसको या तो ऐसे लिख लग सकते हैं थ्री बराबर में माइनस को उधर ले जाए A by B plus two root two. अब इस यहाँ पे दो पद हो गया, एक ये और एक ये, तो इसका साइड हम चेंज कर देंगे तो ये हो जाएगा three minus A by B बराबर में टू रूट टू। जिसको एलसीएम आता है वो एलसीएम ले ले, यहाँ पे नहीं आता तो ऐसे ही छोड़ दे। बराबर में अब रूट टू यहाँ पे रहने दे, ये हो जाएगा three minus A by B upon में टू। अब ये क्या है, परिमेय है और ये अपरिमेय है, तो ये परिमेय और ये अपरिमेय है। परिमेय और अपरिमेय कभी बराबर नहीं होता है, तो यहाँ लिखेंगे यह विरोधाभास है।
अतः हमारा मानना गलत है। अतः जो सवाल दिया हुआ है three minus two root two एक अपरिमेय संख्या है। नेक्स्ट देखते हैं, ये सवाल दिया है if alpha beta are the zeros of quadratic polynomial this and alpha minus beta square are one six nine, find the value of c. यानी अल्फा बीटा दो शून्य दिया हुआ quadratic equation x square plus c x plus forty eight. तो आप इसका मानक रूप स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है? स्टैंडर्ड फॉर्म होता है a x square plus b x plus c. तो ए बराबर यहाँ पे देखते हैं वन, बी बराबर क्या देख रहे हैं, सी लिखा हुआ है और सी बराबर में फोर्टी एट। तो आप जानते हैं अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बाई ए, तो यानी ये हो गया आपको अल्फा प्लस बीटा बराबर में माइनस बी, बी के बदले आपके पास सी है तो माइनस सी अपॉन में वन यानी माइनस सी। और अल्फा इंटू बीटा होता है सी बाई ए, तो सी के बदले में सी बाई ए होता है तो सी के बदले में फोर्टी एट है और फोर्टी एट अपॉन में वन, तो अल्फा बीटा बराबर में हो गया फोर्टी एट। और आपको दिया हुआ अल्फा माइनस बीटा का स्क्वायर बराबर में वन सिक्स नाइन। तो रहने दीजिए पहले, अब फॉर्मूले से आते हैं, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर निकालते हैं तो क्या होता है, alpha square plus beta square plus two alpha beta. तो अल्फा प्लस बीटा का स्क्वायर तो हो गया आपको माइनस सी, तो माइनस सी का स्क्वायर बराबर में alpha plus B alpha square plus beta square और प्लस में टू इंटू फोर्टी एट। तो अल्फा प्लस बीटा का स्क्वायर यानी alpha square plus beta square बराबर में इधर आ जाएगा, इसका तो स्क्वायर सी स्क्वायर होगा, ये माइनस हो जाएगा माइनस नाइन्टी सिक्स, क्योंकि इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा। अब आते हैं फॉर्मूले की तरफ, यहाँ पे alpha plus B alpha minus beta का स्क्वायर बराबर वन सिक्स नाइन दिया हुआ, तो फॉर्मूला क्या होता है, alpha square plus beta square minus two alpha beta बराबर में वन सिक्स नाइन दिया हुआ है।
इसकी वैल्यू आपके पास आ गया C square minus ninety six और ये भी नाइन्टी सिक्स आएगा बराबर में वन सिक्स नाइन। अब सी स्क्वायर और ये नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सिक्स हो जाएगा वन नाइन्टी टू, जो कि माइनस में इधर आके प्लस हो जाएगा तो one six nine plus one nine two, तो सी स्क्वायर बराबर में हो जाएगा वन थ्री सिक्स वन, जो कि सी बराबर में हो जाएगा एक स्क्वायर रूट है नाइनटीन का तो प्लस माइनस नाइनटीन, तो सी बराबर में प्लस माइनस नाइनटीन आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट सवाल आपको दिया हुआ है सॉल्व फॉर ये two x plus three y equal to eleven और three x minus two y equal to nineteen. फिर कह रहा है जो कि m की वैल्यू निकालना है जब y बराबर में एम एक्स प्लस टू है, तो पहले आपको सॉल्व करना है। Two x plus three y equal to eleven है, तो ये इक्वेशन वन हो गया। दूसरा है three x minus two y equal to minus ninety twenty nine, तो ये इक्वेशन टू हो गया। अब हमें इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को इवेलुएट करना है। तो पहले हम यदि y वाला पद x वाला बराबर करते हैं तो इसको तीन से, समीकरण एक को तीन से और समीकरण दो को, इक्वेशन दो को तीन, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तभी ये सिक्स होगा। और x में दोनों में प्लस का है तो यहाँ पे माइनस करेंगे, समान चिन्ह में हम माइनस करते हैं तो यह हो जाएगा एक को तीन से कर रहे हैं तो छः एक्स प्लस नौ वाई इजकल टू तैंतीस, और इधर हो जाएगा आपको तीन ती, तीन दूनी छः एक्स और माइनस चार वाई इजकल टू, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस फिफ्टी एट। अब हम साइन चेंज करेंगे, ये तो कट जाएगा, ये हो जाएगा नौ चार तेरह वाई इजकल टू आठ तीन ग्यारह, पाँच तीन आठ और एक नौ हो जाएगा नाइन्टी वन। तो इस तरह से y इजकल टू हो जाएगा नाइन्टी वन अपॉन में थर्टी यानी सेवन, तो y की वैल्यू आ गया सेवन। एक तो ये हो गया। अब x वाले को बर, बराबर तो कर लिए, अब y वाले को बराबर करेंगे तो यहाँ पे लिखे इक्वेशन वन इक्वेशन टू, इसको दो से इसको तीन से करेंगे, यानी इक्वेशन दो को वन को दो से इसको तीन से मल्टीप्लाई करेंगे और दोनों में डिफरेंट साइन है तो प्लस करेंगे, तो ये हमारे पास हो जाएगा चार एक्स प्लस छः वाई इजकल टू बाईस, और इधर हो जाएगा तीन एक्स, तीन दूनी छः एक्स, सॉरी तीन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो दो को तो तीन तिया, यहाँ पे हो जाएगा तीन तिया नौ एक्स और छः वाई, और इसको तीन से करेंगे तो नौ तिया सत्ताईस और तीन दूनी छः दो आठ माइनस ट्वेंटी एटी सेवन। अब ये तो कट जाएगा, ये हो जाएगा तेरह एक्स, और इसको यहाँ पे जब घटाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटी फाइव, तो x बराबर हो जाएगा माइनस सिक्सटी फाइव अपॉन में थर्टीन, जो कट करके हो जाएगा माइनस फाइव। तो x बराबर हमारे पास आ गया, x बराबर आ गया, x बराबर में माइनस फाइव और y बराबर में सेवन। अब क्या कह रहा है समीकरण में, कह रहा है y बराबर में एम एक्स प्लस टू है, यानी यहाँ पे दिया हुआ है y बराबर में एम एक्स प्लस टू, तो y बराबर में m, m x plus two, तो y की वैल्यू तो आपके पास सेवन है, यहाँ पे सेवन निकला है, m नहीं पता है, x की value minus five, sorry plus नहीं, मल्टीप्लाई करना है माइनस फाइव से और प्लस टू। तो इस तरह से हम देखेंगे ये इधर आके सब्सट्रैक्ट हो जाएगा, तो seven minus two is equal to minus five m, तो m बराबर में हो जाएगा फाइव बाई माइनस फाइव, ये कट करके माइनस वन हो गया, तो m बराबर में माइनस वन आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे सवाल दिया है the ratio of income of two person nine is to seven, तो लिखे let the income of two person two is equal to nine x and seven x, और let expenditure of, of two person are या बराबर में four four y and three y. अब ये तो इनकम का परसेंटेज था और यहाँ पे, और ये खर्चे का था, दोनों में कंडीशन में दो दो हज़ार रुपये बचत करता है। तो यानी क्या हो गया पहले केस में फॉर फर्स्ट पर्सन, पहले आदमी के लिए नाइन एक्स उसका इनकम था और फोर एक्स खर्चा था और बराबर में दो हज़ार बन रहा है। एक तो इक्वेशन ये हो गया, दूसरे का खर्चा था ये सेवन मतलब इनकम सेवन एक्स था और, और यहाँ पे वाई लिख और खर्चा उसका थ्री वाई था, तब बचता था दो हज़ार। अब किसी एक को बराबर करेंगे, वन टू, वन को करें सेवन से और टू को करते हैं नाइन से और माइनस करते हैं तो नौ सत्ते तिरसठ एक्स माइनस नौ सात से कर रहे हैं तो सात चौक अट्ठाईस वाई बराबर में सात दूनी चौदह हज़ार। और इसको नौ से कर रहे हैं तो तिरसठ एक्स माइनस नौ तिया सत्ताईस वाई और नौ दूनी अट्ठारह हज़ार। माइनस कर रहे हैं तो माइनस करने से क्या होगा, ये तो कट गया, ये हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा माइनस वाई बराबर में माइनस फोर थाउजेंड, तो y equal to four thousand. और अब x की वैल्यू को बराबर करेंगे, x की वैल्यू को तो कर लिया, y की वैल्यू को बराबर करेंगे तो इक्वेशन वन इक्वेशन टू, इसको तीन से दूसरे को, दूसरे में तीन लगा हुआ तो तीन से और दूसरे को चार से करेंगे और फिर माइनस करेंगे क्योंकि दोनों में माइनस का साइन सेम साइन है। तो नौ तिया सत्ताईस एक्स माइनस चार तिया बारह वाई इजकल टू छः हज़ार और इधर हो जाएगा दूसरे को चार से कर रहे हैं तो ये हो जाएगा सात चौक अट्ठाईस एक्स माइनस चार तिया बारह वाई और आठ हज़ार और माइनस कर रहे हैं तो साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस और ये माइनस में, ये तो कट गया आपका, तो ये हो जाएगा माइनस एक्स बराबर माइनस टू थाउजेंड, तो एक्स बराबर में टू थाउजेंड और वाई बराबर में फोर थाउजेंड। अब आपको निकालना है फाइंड देयर मंथली इनकम। तो इनकम तो हमने एक्स माना था, मंथली इनकम, मंथली इनकम जो होगा, income of two persons are नाइन एक्स था तो नाइन टू जा एटीन थाउजेंड और एक का सेवन था तो सेवन टू जा फोर्टीन है थाउजेंड। ये हो गया आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल दिया हुआ है prove that this is equal to this, यानी इसको सिद्ध करना है। तो देखिए हमारे पास L H S, L H S से शुरू करते हैं। अ, दिया हुआ है root one minus sine A और, अ, one plus sine A one minus sine A. तो हम क्या करें, ये था एल एच एस, तो इसको कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर दे, इसको हर का परिमेयीकरण जैसे करते हैं तो one plus sine A upon में वन प्लस साइन ए, तो नीचे हो जाएगा इस तरह से वन प्लस साइन ए का स्क्वायर ऊपर में और नीचे में one minus sine A sine square A हो जाएगा। तो इस तरह से ये हो जाएगा वन प्लस साइन ए का स्क्वायर अपॉन में कॉस स्क्वायर ए। अब ब्रैकेट मतलब रूट हट जाएगा, स्क्वायर है तो, तो ये हो जाएगा वन प्लस साइन ए बटे में कॉस, कॉस ए। तो इस तरह से हमारा जो, अ, आंसर है ये आ जाएगा one by cos A plus sine A बटे कॉस ए। तो ये हो जाएगा सेक ए और ये हो जाएगा टेन ए। यही है आर एच एस प्रूव्ड, क्योंकि यही प्रूव करना था, sec A plus tan A, तो sec A plus tan A आ गया। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। सवाल है टू कॉइन साइमल्टेनियसली मतलब tossed simultaneously, find the probability of getting. दो सिक्के एक साथ उछाला गया है, तो दो सिक्के के लिए पहले एक सिक्के से हम शुरुआत करते हैं एच टी, और दूसरे सिक्के के लिए हम इसको पहले दो दो बार लिखते हैं एच एच टी और टी, तो और एच टी एच टी फिर लिखेंगे एच टी एच टी। अब आते हैं सवाल की तरफ। एटलीस्ट वन टेल यानी कम से कम एक, अ, पट, तो पट कम से कम एक पट यानी एक या एक से अधिक पट होगा, तो पट यानी टेल, तो एक या एक से अधिक पट, तो एक इसमें है, एक इसमें है और एक इसमें है, तो ये हो जाएगा तीन बटे चार।
नो हेड, नो हेड यानी सिर्फ टेल, तो नो हेड तो एक ही आएगा, एक बटे चार। Exactly one tail, exactly one tail जो होगा, एक इसमें है टेल, एक इसमें है टेल, दो बटे चार, इसको काटेंगे एक बटे दो। इसी का अथवा पार्ट दिया हुआ है, one card is drawn from well shuffled deck of fifteen playing cards, यानी ताश के अच्छी तरह फेंकी गई पत्तियों में बावन पत्तियों में से आपको प्रोबेबिलिटी ज्ञात करना है एक रेड कार्ड। तो रेड आप पता है जो कि रेड में टोटल जो होते हैं, रेड में डायमंड वाला जो होता है रेड यानी ईंट, और एक हार्ट जो होता है वो रेड में आता है। तो ये इसके भी तेरह होते हैं और इसके भी तेरह होते हैं, तो ये कुल होता है छब्बीस, छब्बीस और टोटल है बावन, तो ये कट करके वन बाई टू हो गया, तो इसका आंसर हो गया वन बाई टू। अब a king of spade, spade तो एक ही, स्पेड जो होगा एक ही है, और उसमें भी किंग एक है, तो एक बटे बावन। फेस कार्ड, फेस कार्ड चार तरह के ये होते हैं, डायमंड, हार्ट, किंग एंड मतलब स्पेड एंड क्लब। तो चार तरह सब में तीन तीन जो होता है, जैक, किंग और क्वीन होता है फेस कार्ड। तो इस तरह से तीन गुने चार, तो टोटल फेस कार्ड ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व अपॉन में फिफ्टी टू, जिसका सिंपलेस्ट फॉर्म वन बाय बारह, मतलब चार से कटेगा तो तेर चार तिया बारह और तेरह चौका वन, तीन बटे तेरह इसका आंसर हो जाएगा, तीन बटे तेरह। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे आपको फिगर दिया हुआ है, उसमें कह रहा है फाइंड एंगल वन और एंगल टू, ये एंगल और ये एंगल ज्ञात करना है। तो यहाँ पे देखिए, पहले तो जो ये दोनों जो पॉइंट है उससे जो सेंटर पे एंगल बनता है उसका हाफ सरकमफेरेंस पे बनता है, आपको ये पता होना चाहिए। तो ये एंगल टू जो हो जाएगा, एंगल टू बराबर में सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। अब ये सिक्सटी हो गया तो एंगल टू की वैल्यू तो सिक्सटी डिग्री आ गया। अब देखिए इसमें इस फिगर में ये वन ट्वेंटी है, तो ये कितने डिग्री का हो जाएगा, ये सिक्सटी डिग्री का हो जाएगा, और ये हो जाएगा आपको नाइन्टी डिग्री का, तो एंगल वन निकल जाएगा इन ट्रायंगल P O Q sum of all angle कितना होता है? 180 डिग्री। तो one angle one plus ninety degree plus sixty degree बराबर में 180 डिग्री। तो इस तरह से एंगल वन बराबर में हो जाएगा 180 डिग्री और इस दोनों को जोड़ेंगे तो 150 हो जाएगा, ये घटाएँगे तो ये 30 डिग्री हो जाएगा। तो इस तरह से एंगल वन का वैल्यू एंगल वन बराबर में 30 डिग्री, एंगल टू बराबर में 60 डिग्री हो गया आंसर। ये था सेक्शन बी, सेक्शन सी। उम्मीद है समझ में आएगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें।